एलो अगर्णेतस ऐिमिंड हैं त'Sेटी करेंगे चारएंगए लाइफ सैउकल को यानि फ्मारेक्षिन के लिए प्रिंगोस ण॥ primarily फ्लायवर होते हैं फ्लावर क्या होते हैं फ्लावर मॉड़ीपाइट होते हैं यह उन मारि circular चूर य। ח Adams t प्लावर में मेल और फिमेल दोनों portion होता है ऐसे प्लावर को complete कहेंगे अगर किसी प्लावर में सिर्फ male portion हो यानि male flower और कोई सिर्फ female portion को भी एप करें यानि female flower तो इसको incomplete flower कहेंगे अब male flower को endrosium कहा जाता है और female flower को gynosium कहा जाता है male flower पे एंथर होते ही एंथर पे spore mother cell होती है और spore mother cell में meiosis होता है जिससे कि male gametes बनते है male gametes are the haploid structure which are end and end तो दो male gametes बन गए अगें female flower पे ओवरी होती है ओवरी में spore mother cell होती है इस पॉर जीने सेल कहा जाता है फिर इस पे भी नियॉसिस होती है as the result of which egg is formed egg is again haploid structure तो हम ने कह सकते हैं कि यह यह इतनी दूर इस इस पॉसन है एन फेस इसको एन फेस भी कहा जा सकता है whereas this is 2N phase यह deployed phase कहा जा सकता है तो alternation of generation भी हो रहा है यहां पर अब साथ इसाथ एक secondary nucleus बनता है जो दो haploid nucleus के fuse होने से बनता है और male gamete egg के साथ fuse करता है इसको partilization क्याते है और जाइगोट का formation करता है जाइगोट पर से 2N हो गया n plus n फिर से 2N हो गया वेरास जो दूसरा male gamete होता है वो secondary nucleus यानि 2N से fuse करता है और endo sperm mother cell बनाता है तो endo sperm mother cell जो होता है यह बाद में endo sperm को बनाएंगे जो की developing seed के लिए nutrition का काम करता है उसको nutrition provide करता है तो इस तरह से जाइगोट seed में बाद में convert हो जाती है और फिर endo sperm fruits में convert हो जाते हैं इसके बाद जब development होगा seed का germination होगा फिर से new plant बनेगा और new plant फिर से maturity gain करेगा तो में और पिमेल फ्लावर को बनाएंगा अब यहां पे दो बडर प्रटिलाजेशन हो रहा है एक भार में गामिट और एक दूसरी बार में गामिट और से के इनल नुपली डी खीस को रहा है इस लिए इस पोशिस कुशन को बोलते हैं डबल फटिलाजेशन पर और male gamete साथ ये साथ secondary nucleus जिसमें की 2N number of the chromosome है, तो 2N and N, जब ये दोनों fuse करते हैं, तो 3N बनाते हैं, जिसलिए इसको triple fusion कहा जाता है, जिसलिए इसको triple fusion और ये एक typical angiospun की life cycle थी, thank you.